स्वागत है। मैं राहुल राज। तो आज हम बात करने वाले हैं ITBP, BSF, CRPF और CISF, SSB के ट्रेडमैन्स के जो पर डे आपको प्रैक्टिस सेट लेकर आया जाता है सुबह सात बजे, उसी के रिगार्डिंग आज का सेट नंबर सिक्स है। और बात करने वाले हैं आज के जो प्रैक्टिस सेट है क्या चीज़ का है, हिंदी का है। तो चलिए अब वीडियो को चलते हैं। कहीं भी कुछ भी डाउट हो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला है, तो बिना देरी किए चलते हैं। सुबह सात बजे प्रतिदिन आपको वीडियो अपलोड किया जाता है, तो लाइन फिर तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कहीं भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये रूल क्या है आपको टेस्ट सीरीज देने का। सबसे पहला रूल है कि अगर आपका क्वेश्चन एक नंबर आपने आता है तो पहले वन लिख देना है, ठीक है। जिसका भी इसका right answer A B C या डी जो भी हो आपको कमेंट करके बताना होगा, ये आपका कंपलसरी है। और साथ ही मैं आपसे एक यही रिक्वेस्ट करता हूँ, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जय हिंद लिखे और वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, ठीक है, तो वो दिया, पहला क्वेश्चन बोल रहा है, दिए गए वाक्य में रेखाखंड के प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प में उपयुक्त विकल्प का चयन करें। ऑप्शन ए बी सी या डी जो भी होगा ये आपको बताना होगा। तो सबसे पहले बता दें रेखाखंड जो दिया गया आपको मैंने यहाँ पहले ही कोष्ट में कर दिया, ठीक है। ये नीचे रेखाखंड हो, ये आपको ये मैंने कोष्ट में लगा दिया है कि अच्छा से दिख जाए। तो क्वेश्चन क्या कर रहा है, शरण में आए व्यक्ति की सुरक्षा करनी चाहिए, तो इसके लिए क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए बी सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए शरणागत। Option number A is right answer. Next अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा दूसरा नंबर है, कह रहा है दूसरा नंबर क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है, ठीक है। तो ये आपका दिया गया है, इसमें आपको किस भाग में त्रुटि है ये बताना है। तो हमारा क्वेश्चन क्या है, अपनी जीभ को लगाम दो, अपनी जीभ को लगाम दो अर्थात ठीक नहीं होगी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए बी सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट, किसमें त्रुटि है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। क्या गलती है इसमें, आपका इसमें गलती है ठीक नहीं होगी की जगह क्या हो जाएगा, ठीक नहीं होगा, आपका यही गलती है, ठीक है। क्या गलती है, होगी के जगह क्या होगा, होगा। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन के लिए चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन थर्ड नंबर, थर्ड नंबर क्वेश्चन है, जिसका परिणाम न जाना जा सके, ठीक है, जिसका परिणाम न जाना जा सके के लिए एक शब्द उपयुक्त होगा, एक शब्द में क्या कहा जाएगा? तो ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। जिसका परिणाम न जाना जा सके, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, अपरिमेय। Option number A is right answer. Next और अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा है, सही वर्तनी वाले शब्द चयन करें। सही वर्तनी वाले शब्द को चयन करना है, ठीक है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, नक्षत्र। Option number A is right answer. नक्षत्र आपको सही है और सब गलत है। Option number A is right answer. Next अगले क्वेश्चन के चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, मुहावरा है, ठीक है। तो क्या मुहावरा है? तलवार की धार पर चलना मुहावरे का सही अर्थ है क्या है, आपको बताना है। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number A. Option number A, संकटपूर्ण कठिन कार्य काम करना, संकटपूर्ण कठिन काम करना। Option number A is right answer, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा सिक्स नंबर है, दिए गए वाक्य में वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है, ठीक है। तो ये हमारा वाक्य दिया गया है और इसमें किस भाग में त्रुटि है ये हमको बताना है, ठीक है। तो क्या है हमारा वाक्य, बच्चों ने साधनों के अभाव में पढ़ना छोड़ दी, ठीक है। तो इसमें कहाँ हमारा त्रुटि है, बच्चों ने साधनों के अभाव में पढ़ना छोड़ दी, तो किसमें त्रुटि है, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। पढ़ना छोड़ दी बच्चों ने अभाव में साधनों के, इसका राइट आंसर जल्दी से बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, पढ़ाई छोड़ दी नहीं हो जाएगा, छोड़ दिया। बच्चों ने पढ़ाई छोड़ दिया, बच्चों ने साधनों के अभाव में पढ़ना छोड़ दिया, ठीक है। क्या हो जाएगा, पढ़ना छोड़ दिया। क्या यहाँ क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, पढ़ना छोड़ दिया। सही आंसर क्या हो जाएगा यहाँ, दिया, बच्चों ने साधनों के अभाव में पढ़ना छोड़ दिया। चलिए नेक्स्ट और अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, दिए गए वाक्य में वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। ठीक है, तो क्या क्वेश्चन हमारा वाक्य है, प्राचीन काल में होली का त्यौहार समूह तौर में मनाया जाता था। ठीक है, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। ऑप्शन पहला क्या बोल रहा है, प्राचीन काल में, दूसरा होली के त्यौहार, तीसरा समूह तौर में और चौथा मनाया जाता था। तो किसमें त्रुटि है ये हमको बताना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, समूह तौर में। तो इसमें समूह तौर में क्या है आपको त्रुटि है। इसका सही उत्तर क्या है, समूह के रूप में मनाया जाता है। यहाँ समूह तौर नहीं होगा, समूह के रूप में मनाया जाता है। यहाँ आपका समूह के रूप में मनाया जाता है। इसका right answer option number C. Next अगले क्वेश्चन को चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन है चौथा नंबर, दिए गए वाक्य में रेखाखंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। रेखाखंड हम बता दें पहले आपको, यही रेखाखंड दिया गया है, ठीक है, जो मैंने कोष्ठ में रखा है। तो क्या है, तुम्हारी बात बहुत ही तकलीफ देने वाली है। ठीक है, तो तकलीफ देने वाली के लिए कौन सा वर्ड सही होगा, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, कष्टदायी। Option number D is right answer. Next अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा नौ नंबर, प्रशंसक का विलोम शब्द क्या होगा? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, निंदा। ठीक है, प्रशंसक का क्या हो जाएगा, निंदा। Option number D is right answer. Next अगला क्वेश्चन हमारा दसवां नंबर, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। ठीक है, कौन सा होगा ऑप्शन, सॉरी वाक्य कौन है, मैंने इस कार्य के लिए अधिकारियों से डैश की स्वीकृति प्राप्त कर ली। तो ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, वांछित। Option number D is right answer. Next और अगले क्वेश्चन के लिए चलते हैं।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा ग्यारह नंबर, दिए गए वाक्य में रेखा खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। ठीक है, तो क्या है हमारा रेखाखंड, यही है अहंकार से भरा। ठीक है, यही हमारा रेखाखंड है। अहंकार से भरा व्यक्ति समाज में कभी आदर नहीं पाता। ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फर्स्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। तो चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन के चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा बारह नंबर, उत्सुक का पर्यायवाची शब्द क्या होगा। ठीक है, पर्यायवाची शब्द हमें बताना है उत्सुक का। तो right answer option A, B, C या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, आतुर। Option number B is right answer. चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन तेरह नंबर, तेरह नंबर क्या क्वेश्चन है, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। ठीक है, तो वर्तमान डैश, ठीक है, यहाँ भरना है, में ही महात्मा गांधी के विचारों का महत्व कम नहीं होता है। ठीक है, तो क्या ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो वर्तमान समय में ही महात्मा गांधी के विचारों का महत्व कम नहीं होता। Option number C is right answer. Next अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये भी आपका क्या है, रिक्त स्थान को भरने के लिए। इस मूर्ति में मानो ईश्वर डैश हो गए हैं। ठीक है, तो क्या हो जाएगा ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, इस मूर्ति में मानो ईश्वर ही साकार हो गए हैं। Option number B is right answer. क्या हो गए हैं, साकार हो गए हैं। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को चलते हैं। ये भी आपका फिलिंग द ब्लैंक से है। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। कलाकार में जन्मजात डैश होती है, क्या होती है, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फर्स्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, प्रतिभा। कलाकार में जन्मजात प्रतिभा होती है। ठीक है, क्या होती है, प्रतिभा होती है। Option number D is right answer. Next और अगले क्वेश्चन को चलते हैं।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, दृष्टि। Option number B is right answer. क्या हो जाएगा आपका? Option number B is right answer, दृष्टि। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन सत्रह नंबर। सत्रह नंबर क्या बोल रहा है? व्यर्थ खर्च करने वाले, करने वाला के लिए एक शब्द का प्रयुक्त होता है। जो व्यर्थ खर्च करते हैं उसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, अपव्ययी। Option number D is right answer. Next और अगले क्वेश्चन के चलते हैं। नेक्स्ट और अगला क्वेश्चन हमारा अठारह नंबर, अतिवृष्ट का विलोम शब्द है। अतिवृष्ट का ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, अनाविष्ट। Option number B is, is right answer. Next अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाथ मलते रह जाना मुहावरे का सही अर्थ है क्या है? चलिए, हाथ मलते रह जाना, ठीक है, ऑप्शन ए, बी, सी या डी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, पछताना। हाथ मलते रह जाना का मतलब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, पछताना। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है बीस नंबर, आयुष्मान का पर्यायवाची शब्द है क्या है? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। जल्दी से फास्ट कमेंट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number A, Chirayu. Option number A is right answer. तो फ्रेंड आज का 20 क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। फिर आपको प्रतिदिन सुबह सात बजे लाइव क्लास ज्वाइन करिए। जब तक लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। और हम बता दें आपको कि ये 20 क्वेश्चन प्रतिदिन आपको और किसी भी जॉब का अपडेट चाहिए तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछे। जब तक लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।